एक्शन।
जय हिंद, जय जय महाकाल। दोस्तों, पिछले मेरा नाम विजेंद्र कोका है, Kshatriya pranayam में आपका स्वागत है। पिछली बार हमने अश्वगंधा चूर्ण के ऊपर वीडियो बनाया था और लोगों का रिस्पांस देखते हुए हम इस बार nandi ark पे वीडियो बना रहे हैं। और nandi ark, ये nandi ark है, इसके सेवन क्यों करना है और बनता कैसे है पहले ये समझ लीजिए। अब ये बनता है उच्च अपने देशी नंदी जो उच्च कोटि के, जिसकी आयु चार साल के ऊपर हो, वैसे नंदी का मूत्र हम पकड़ते हैं। पकड़कर सहजन के जो फली आती है, आप लोग तो जानते हैं सहजन एक अच्छे सबसे ज़्यादा कैल्शियम भरपूर मात्रा में रहता है उसमें, और वो सहजन की फली लेकर हम इस नंदी के मूत्र में भिगो कर रख के हम इसका अर्क बनाते हैं। और ये अर्क है ना, जो भी भाई अपने हमारे Kshatriya pranayam में प्राणायाम करने वाले हैं, जो पहलवानी कसरत करने वाले हैं, उनको उनके लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। उसके फ़ायदे मैं आपको बताता हूँ। जैसे शरीर में किसी का भी वीर्य पतला हो गया हो, उसके लिए ये वीर्य को पुष्ट कर देगा और मसल डेवलप करेगा और हड्डियों को पुष्ट करेगा, जॉइंट्स को मजबूत करेगा और अपनी सांस को बढ़ाएगा, फोरआर्म्स बढ़ाएगा और स्किन को ग्लो लाएगा और चेहरे पे अलग तेज़ दिखेगा इसका आपको। आप आपके अभ्यास से पहले घर सुबह में एक कप पानी में इसको बीस एम एल लेकर देखिए दोस्तों, आपको कितना फ़ायदा करेगा एक हफ्ते में। आप आश्चर्यजनक रिजल्ट है इसके। मैं तो यूज़ करता हूँ, आप भी यूज़ करिए। जितने भी लोग यहाँ पे Kshatriya pranayam में आके हमारे वीर भाई के पास में कसरत करते हैं, उनको सारों को लाभ हुआ है। इसी को देखते हुए हमारे वीर भाई बोले, इस nandi ark के बारे nandi ark के बारे में अपने देशवासियों को बताओ और सारे युवाओं को मजबूत रहने का कुछ उपाय बताइए बोल के हमें बताए थे।
सप्तधातु के बारे में बोल।
और इसके ये गुणवत्ता ऐसी है, देखिए अपने शरीर में जो भी हम भोजन करते हैं, पहले बनता है रस, फिर बनता है रक्त, मांस, मेद, मज्जा, अस्थि, अंत में वीर्य बनता है। ये सातों धातुओं को पुष्ट करेगा, साथ ही साथ वीर्य को गाढ़ा करेगा।
वीर गाढ़ा होने के बाद उन्हें वेस्ट नहीं होके बॉडी में जब उन्हें मिलना
वीर्य गाढ़ा होने के बाद आपको इसके फ़ायदे नज़र आएंगे। ब्रह्मचर्य पालन में सहायक रहेगा और शरीर को एक अलग तरह का चेतना जागेगी और इससे उत्तेजना भी नहीं बढ़ेगी। और जो भाइयों को स्पर्म काउंट की कमी है, उनका स्पर्म काउंट भी पुष्ट हो जाएगा।
राइट।
कि दोस्तों ये था इसका nandi ark का संक्षिप्त वर्णन। आने वाले वीडियो में इसकी और ज़्यादा जानकारी आपको प्रस्तुत करेंगे देंगे। हम चाहते हैं कि देश में हर हर युवा बलवान रहे और पुष्ट रहे, हम यही चाहते हैं, निरोगी निरोगी रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय जय हिंद, जय महाकाल।